Question number 13, construct a right triangle having hypotenuse of length 5.6 centimetre and one of whose acute angles measure 30 degree. देखिए राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है जिसका hypotenuse 5.6 सेंटीमीटर दे रखा है और एक एंगल 30 डिग्री का। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। देखिए सबसे पहले क्या करें, आप ए बी ड्रॉ कर लें और वो भी कितने का, 5.6 सेंटीमीटर का। देखिए हम क्या करेंगे, ए बी ड्रॉ किया है हमने 5.6 सेंटीमीटर, इसका नाम क्या रखा है हमने, ए बी, और ये मेजरमेंट कितनी है, 5.6 सेंटीमीटर। अब एंगल ए पर 30 डिग्री का आपको एंगल बनाना है, बहुत सिंपल है। ए को सेंटर माने और कुछ भी रेडियस का एक आर्क ले लें, ठीक है, इस पॉइंट को लें और यहां से एक कट लगा दें। तो ये जो आपका एंगल मिला ये कितने डिग्री का है, 60 डिग्री, ठीक है। और जब आप इस 60 डिग्री का बाइसेक्टर कर देंगे तो आपको कितने का मिलेगा, 30 डिग्री का। तो आप क्या करें, इस पॉइंट को लें और यहां से एक आर्क लगा दें और फिर यही काम सेम आपको इस पॉइंट से करना है। जब आप इसको प्रोड्यूस करेंगे, इस पॉइंट को इससे ज्वाइन करेंगे तो आपको कितने डिग्री का एंगल मिलेगा, 30 डिग्री का। तो हम क्या करते हैं, इस पॉइंट का नाम रख देते हैं, इस रे का नाम रख देते हैं एम ए, ठीक है, एम ए रे। तो एंगल एम ए बी कितने डिग्री का है, 30 डिग्री का। अब देखिए ये जो ए बी था यानी कि 5.6 था, वो था क्या, hypotenuse. तो hypotenuse के सामने वाला एंगल कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री का। तो यहां पर कहीं हमें 90 डिग्री का एंगल बनाना है, जो कि बहुत हार्ड होगा क्योंकि हमें नहीं पता इस पॉइंट से बनाना है इससे, तो वो पॉइंट नहीं पता चल रहा है ना। तो आप क्या करें, यहाँ पर angle A plus angle B plus angle C, इन तीनों का सम कितना होता है, 180 डिग्री। एंगल ए आपको 30 डिग्री दे रखा है, एंगल बी नहीं पता, लेकिन हमें यह पता है कि जो ए बी के सामने वाला एंगल होगा वो सी है और जो कि 90 डिग्री आएगा, इक्वल्स टू 180 डिग्री। तो angle B equals to 180 minus इन दोनों का सम यानी कि 120, यानी कि angle B equals to 60 degree. तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर 60 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो बी को सेंटर मानते हुए आप एक आर्क लें और यहां पर पॉइंट पर रखकर इसको कट करें। तो ये पहला आर्क जो हमें एंगल देगा वो कितने डिग्री का देगा, 60 डिग्री का। तो हमने क्या किया, इसको लेकर एक रे प्रोड्यूस कर दी, जो कि रे एम ए और बी एन को कहाँ कट करता है, पॉइंट सी पर। तो जो ट्राइंगल एबीसी हमें मिला वो रिक्वायर्ड ट्राइंगल है, ठीक है। अब देखिए आप इस एंगल को मेजर करके देखिए 90 डिग्री आ रहा होगा। देखते हैं हम मेजर करके, देखिए ये इस तरीके से देखो लगभग 90 डिग्री ही है ये, तो ये 90 डिग्री है और ये कितना डिग्री है, ये हमारा 60 डिग्री है। और ट्राइंगल के तीनों एंगलों का सम 180 डिग्री। तो चेक करके देखिए 30 प्लस 60 90 प्लस 90 180 डिग्री। तो ये हमारा ट्राइंगल तो कंस्ट्रक्ट हो गया। अब हमें क्या करना है, steps of construction. It is also very simple. देखिए हमने क्या किया, सबसे पहले 5.6 सेंटीमीटर का ए बी ड्रॉ किया था। तो हमने क्या किया, ए बी कितना लिया था, 5.6 सेंटीमीटर। इसके बाद एंगल यहां पर ए 30 डिग्री बना लिया था हमने और इसका नाम रखा था एम ए बी एंगल। और फिर हमने क्या किया, सी पर 60 डिग्री का एंगल बनाया और इसका नाम रखा हमने क्या, ये, ये था हमारा एन, एन बी ए, वो कितना था 60 डिग्री। और ये एन बी और M A, N B M A कहाँ इंटरसेक्ट करते हैं, पॉइंट सी पर। तो यही हमारा A B C required triangle और जिसमें ये एंगल 90 डिग्री का हमारा आ गया था। तो I hope आपको समझ में आया होगा। एक्सरसाइज फिनिश हो गई है। प्लेलिस्ट में सारे क्वेश्चंस पढ़े हैं चैप्टर 7 से लेकर चैप्टर 17 तक, और आगे आपको इसमें प्लेलिस्ट में मिलते रहेंगे। तो चलते हैं अब नेक्स्ट चैप्टर पर।